पुरानी चीज़ों की इज्जत दुनिया दो ही वजह से करती है, या तो उनके पास ये ज़्यादा हो या फिर उनकी वैल्यू। तो आज हम इस एक साल पुराने फ़ोन की किताब खोलने वाले हैं और देखेंगे कि आखिर इसमें कौन कौन से राज छिपे हैं जिसकी वजह से दुनिया आज भी इसकी उतनी ही दीवानी है जितनी पहले थी। अब इस फोन का डिजाइन उन लोगों को पसंद आएगा जिनको प्रीमियमनेस का P और S दोनों पता है, क्योंकि बाकी सारे ब्रांड्स की तरह इसके डिजाइन में ज्यादा मिर्च मसाला नहीं है। पीछे की तरफ बेसिक सा samsung का लोगो है, साथ में उसका ट्रेडिशनल कैमरा कटआउट और ढेर सारा प्लास्टिक। बट अच्छी बात यह है कि प्लास्टिक सिर्फ पीछे ही है, साइड का फ्रेम एल्यूमिनियम का है। और उससे भी अच्छी बात यह है कि इसमें आपको IP68 की डस्ट एंड वाटर प्रोटेक्शन भी मिलती है, जो कि इसको डूबने नहीं देगा, भले ही मेरा चैनल क्यों ना डूब जाए। खैर, सामने की तरफ वही है जो कि सभी फोन्स में होता है। किसी फोन में आप सबसे पहले क्या देखते हो? Obviously display. और अगर डिस्प्ले खराब निकला तो मतलब फोन भी खराब है। बट इसके केस में ऐसा नहीं है, क्योंकि इस फोन में आपको 6.4 इंचेस की एक डायनामिक एमोलेड डिस्प्ले दी हुई है with 120 Hz refresh rate, HDR10+ certification. और इसकी क्वालिटी पे शक करने का मतलब है आईफोन्स के डिस्प्ले पे शक करना। samsung ही बनाती है ना। शायद यही रीजन है कि इनकी डिस्प्ले सिर्फ स्मार्टफोन्स में ही नहीं, टीवी, लैपटॉप्स और मॉनिटर्स में भी बहुत ज्यादा फेमस है, क्योंकि इनकी कलर ट्यूनिंग बाकी सारे ब्रांड से बहुत अलग होती है। वाइब्रेंस, शार्पनेस, कॉन्ट्रास्ट सब कुछ उम्मीद से ज्यादा मिलेगा। मतलब अगर मल्टीमीडिया के लिए ये फोन लोगे तो जिंदगी भर खुश रहोगे, बट एक चीज से आप उतना खुश नहीं रहोगे शायद।
अब प्रोटीन के डब्बे खा के कितनी बॉडी क्यों ना बना लो, अगर डब्बा क्वालिटी वाला नहीं हुआ तो ज़्यादा देर नहीं टिकेगा।
और इस फोन में सिर्फ यही एक कमी है कि इंडिया के सभी वेरिएंट्स के अंदर Exynos 2100 का प्रोसेसर दिया हुआ है। हमसे क्या दिक्कत है samsung? अब ऐसा नहीं है कि परफॉर्मेंस खराब मिलती है, पंगा ये है कि प्रोसेसर कितना कंसिस्टेंट है, क्योंकि काम तो ये सारे कर लेता है, चाहे आप व्हाट्सएप में बाबू शोना करो या फिर दोस्तों के सामने। आपको दिक्कत तभी आएगी जब आप इसको दिक्कत दोगे। मतलब अगर आपने इसकी मर्जी के खिलाफ गेमिंग या वीडियो एडिटिंग करने की कोशिश की तो ये साफ साफ मना कर देगा, शायद गुस्से में गर्म भी हो जाए। हाँ, थोड़ा बहुत मजाक ये सह लेगा, बट अगर बार बार मजाक करोगे तो ये आपका ही मजाक बना देगा गेमिंग में। हाँ, एक हद तक वीडियो एडिटिंग ये अच्छे से कर लेता है, बट इसकी हद को पार करना आपके हाथों में है। मतलब रील्स वाली एडिटिंग में कोई दिक्कत नहीं आने वाली, लेकिन अगर आपको काइन मास्टर वाली प्रोफेशनल एडिटिंग करनी है तो आराम आराम से करना, लगातार करोगे तो कहीं नाराज ना हो जाए, फिर आधे घंटे बाद ही मानेगा। सरल भाषा में बताऊं तो अगर आपको फोन नॉर्मल यूज के लिए चाहिए, मतलब थोड़ी बहुत चैटिंग कर ली, थोड़े फोटोज क्लिक कर लिए, थोड़ा डोरेमोन देख लिया, तो फिर आपको इसकी परफॉर्मेंस से एक पैसे की भी शिकायत नहीं होगी, क्योंकि महंगा जो इतना है। बट अगर आप पढ़ाई लिखाई से ज्यादा गेमिंग ही करने वाले हो तो इस फोन से उतना ही दूर रहना जितना आप अपनी किताबों से हो। बहुत अभी तक तो मामला एकदम न्यूट्रल चल रहा है, मतलब कुछ चीजें अच्छी हैं, कुछ चीजें बुरी और कुछ एवरेज। बट आप लोगों को शायद पता नहीं कि जिस तरह मिर्जापुर में मुन्ना भैया का जलवा था ना, उसी तरह एक जगह इस फोन का भी जलवा है।
एक फोटोग्राफर को एग्जाम के रिजल्ट से उतना फर्क नहीं पड़ता जितना कि कैमरा के रिजल्ट से पड़ता है।
और ये मैं आप लोगों को इसलिए बता रहा हूँ कि जिस क्वालिटी के फोटोज और वीडियोज आप इस फोन से ले लोगे ना, वैसे रिजल्ट्स आपको आईफोन ही दे पाएगा। कंपैरिजन जरूर लाऊंगा, आप कमेंट तो करो। अब जिस तरह आप अपने पुराने बुक्स अपने छोटे भाई को दे देते हो, वैसे ही samsung ने S20 FE 5G का कैमरा S21 FE 5G को दे दिया है। 12 megapixel primary, 12 megapixel ultra wide and 8 megapixel telephoto. But इस कैमरा सेटअप का मेन सेलिंग पॉइंट है ये टेलीफोटो लेंस, क्योंकि S20 FE 5G में ये लेंस होने के बाद भी आप इससे पोर्ट्रेट फोटोज नहीं ले सकते थे, क्योंकि अगर उस फोन को पोर्ट्रेट लेने का ऑप्शन मिल जाता तो samsung को इस फोन के लिए कस्टमर्स नहीं मिलते। और ये बात तो पूरी दुनिया को पता है कि टेलीफोटो लेंस से ली हुई पोर्ट्रेट फोटोज कमाल की होती है, बट सिर्फ दिन में, क्योंकि रात में अगर आपने टेलीफोटो लेंस का प्रयोग किया तो फोटोज उतनी ही सॉफ्ट आएंगी जितनी आपकी गाल। बाकी प्राइमरी, अल्ट्रा वाइड और सेल्फी कैमरा से ली हुई फोटोज में किसी चीज की कमी नहीं है। कलर, कॉन्ट्रास्ट, डायनामिक रेंज सब में samsung ने PhD की हुई है, तो फोटोज खराब आने का सवाल ही नहीं उठता। हाँ, एक जगह बहुत सारे सवाल होंगे आपके मन में और उनके आंसर आपको तभी मिलेंगे जब आप कमेंट्स में S21 FE camera test लिखोगे। मैं तो वीडियो बनाने ही बैठा हूँ, बना दूंगा।
वैसे बनाने में तो samsung भी पीछे नहीं है।
अब जिस तरह कैमरा में कॉपी पेस्ट हुआ था, बैटरी में भी samsung ने कंट्रोल C और कंट्रोल V का पूरा इस्तेमाल किया है, क्योंकि सेम 4500 mAh की battery with 25 watt fast charging, जो कि सिर्फ samsung को फास्ट लगती है। Wireless charging, reverse wireless charging सब कुछ दिया हुआ है, बस चार्जर को छोड़कर।
साले तू।
बट एक्चुअल में बैटरी बैकअप कितना है ये तो वक्त ही बताएगा। वक्त, टाइम, स्क्रीन ऑन टाइम। मैंने पहले की वीडियोस में भी बताया कि S20 FE 5G और S21 FE 5G का बैटरी बैकअप टोटली आपके यूजेज पे डिपेंड करता है। मतलब नॉर्मल यूजेज में तो आंख बंद करके एक दिन का बैकअप मिलेगा, बट अगर ज्यादा गेमिंग या वीडियो एडिटिंग करनी है तो चार्जर का साथ मत छोड़ना, नहीं तो ये फोन आपका साथ छोड़ देगा बहुत जल्दी। और वैसे भी samsung लेने वाले लोग गेमिंग की खोज नहीं करते, उनको तो बस प्रीमियम फीचर्स से लेना देना होता है, क्योंकि इस फोन के प्राइस के अकॉर्डिंग जितने प्रीमियम फीचर्स आपको मिलते हैं ना, दूसरे ब्रांड्स किडनी तक निकलवा लेंगे। और ऑफर्स में तो ये फोन कभी कभी अराउंड 30,000 का भी मिलता है, लूट लेना, because इस प्राइस में One UI, wireless charging, reverse wireless charging, reverse wired charging, IP68 protection, 5 साल सॉफ्टवेयर अपडेट्स आपको सिर्फ samsung ही दे सकता है। समझ में आया क्या? नहीं समझ में आया तो कमेंट्स में आओ, समझाता हूँ। और अगर ज्यादा समझना है तो इंस्टा पे आ जाना, DM DM खेलेंगे। बट उसके पहले लेफ्ट वाले वीडियो जरूर देखना, हो सकता है कंफ्यूजन ही दूर हो जाए। नहीं तो राइट वाले वीडियो देखने के बाद तो आप फोन ही ऑर्डर कर लोगे। और मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए hasta la vista।